नहीं, डिसाइड मैं करूंगा। हाँ, ट्वेंटी वन से बाकी है और कुछ क्वेश्चन हम पीछे छोड़ते हुए चले। एक क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्वेश्चन छूटे हुए तो करना जरूरी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सबसे पहले question number twelve, question number twelve, question number twelve, ये है टी वाई के सेवन, टी वाई। और सर ऐसा है तो कोई क्वेश्चन कटेगा? हाँ, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन कट जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन में क्विक रेशियो होगा, फिक्स एसेट टर्नओवर रेशियो होगा, प्रोप्राइटरी, वही चीज़ है। प्लीज इसको अच्छे से बनाते हैं, पढ़ते हैं। करंट रेशियो दे रखा टू पॉइंट फाइव, मतलब two point five is to one. Debt equity दे रखा one is to one point five, return on total asset पंद्रह percent, total asset turnover ratio दे रखा है, जीपी रेशियो दे रखा है twenty percent, stock turnover ratio दिया है सेवन, करंट मार्केट प्राइस ठीक है, नेट, नेट वर्किंग कैपिटल दिया है। अब ध्यान से देखो, यहाँ पढ़ते पढ़ते काम हो जाएगा। जैसे नेट वर्किंग कैपिटल दिखा ना, आपको कोई रेशियो देखना चाहिए, वो है करंट रेशियो। और करंट रेशियो कितना दिखाई दे रहा है, two point five is to one, मतलब दिख रहा है नेट वर्किंग कैपिटल है वन पॉइंट फाइव। क्या इससे दो चीज निकल गया, करंट एसेट और करंट लायबिलिटी। बताओ करंट एसेट कितना, कैसे निकालोगे? चार लाख पचास हजार divided by one point five into two point five. O sir मजा आ गया। कितना? चार लाख। करंट लायबिलिटी भी बोल दो एक बार। अब करंट इसमें क्या क्या होगा वो देखेंगे, लेकिन नो डाउट इसमें स्टॉक होगा। कैसे पता लग रहा है? स्टॉक टर्नओवर रेशियो, स्टॉक तो होगा। आगे चलते हैं। नेट वर्किंग कैपिटल है, फिक्स एसेट्स दिया है। अगर फिक्स एसेट्स मालूम है और करंट एसेट मालूम है तो बैलेंस शीट का तो टोटल हो गया हमारा, टोटल एसेट तो मिल गया। और अगर टोटल एसेट मिल गया टर्नओवर, तो टर्नओवर मिल जाएगा, और टर्नओवर मिल गया तो क्या सेल्स भी मिल जाएगा, और सेल्स मिला तो क्या सीओजीएस भी मिल जाएगा, और सीओजीएस मिला तो स्टॉक टर्नओवर से स्टॉक मिल जाएगा। आप देख लेना आप, ठीक। और ये क्या चीज, दस लाख साठ हजार नहीं, अच्छा दस अलग है, पॉइंट नंबर टेन, साठ हजार शेयर्स है तो शेयर्स कितने के हो गए, छह लाख।
और प्रेफरेंस शेयर है तो ये कितना हो गया? दो लाख और दो आठ लाख। आठ लाख का नाम बोलो, कोई नाम नहीं। नेटवर्थ में हो सकता है रिजर्व भी आ जाए। इसको मैं हालांकि बिल्कुल सही, या प्रोप्राइटरी फंड भी बोल सकता था, पर इसमें क्या होना चाहिए? रिजर्व। रिजर्व नहीं होगा तो ये प्रोप्राइटरी फंड याद है ना आपको? हाँ सर, वो वही तो मांगा है, तो मैंने क्वेश्चन पढ़ दिया। मेरा काम सिर्फ पढ़ने का रहेगा, क्योंकि ये आईसीएआई का क्वेश्चन है, बाई के सेवन तो बनना चाहिए। आंसर अभी लिखूंगी थोड़ी देर बाद में। अच्छा पहले बनाई, टाइम दे रहा हूँ सर। मतलब ये नहीं बोल सकते हो आप, पहले पूरा बनाना, पर वन पॉइंट वन सिक्स नहीं आ रहा है, इतना मैं क्या, इतना क्विक नहीं करोगे सर? आपके पास तो कैलकुलेटर नहीं, नहीं आप करो, बताओ कितने बहानेबाज है बच्चे। तो सी ओ जी एस कैसे निकलेगा भाई? बीस परसेंट प्रॉफिट करना, पैंतीस लाख माइनस बीस परसेंट कितना आ गया? यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? इसके बाद कर लोगे फिर क्या आएगा? एस टी आर को यूज कर सकते हैं, स्टॉक टर्नओवर रेशो। फॉर्मूला क्या है? C O G S divided by average stock. तो एस टी आर मालूम है कि हमको सात, सी ओ जी एस पता है कितना, यहाँ क्या जाएगा एवरेज स्टॉक कितना आ गया? चार लाख आ गया हमारा एवरेज स्टॉक। अब यार हमको क्या दिया है? ओप-, ओपनिंग दिया है और एवरेज मालूम है, तो इससे क्लोजिंग निकल जाएगा।
एवरेज का फॉर्मूला क्या है? Opening plus closing divided by two. Average कितना आया था? चार लाख। ओपनिंग कितना है? Plus X divided by X is stock. Stock कौन सा? कहाँ पे पहुँचे, कहाँ तक पहुँचे हो? यहाँ तक हो गया। टोटल एसेट कैसे? अच्छा, फिर ये करंट एसेट निकला है और फिक्स एसेट ये दिया है दस लाख, तो दस लाख प्लस सात लाख पचास, सत्रह लाख पचास। जिनका निकल गया वो आगे चले, हिम्मत दिखाए। अच्छा हाँ पूरा बनाओ ना यार, एक बार हो जाने दो, जो होगा देखा जाएगा। इसमें बोला तो है on the basis of C O G S, मतलब किसी और क्वेश्चन में बोला था। मतलब आगे निकल गए हो क्या? Point four five seven. नहीं मैं अभी बहुत पीछे हूँ, मुझे बताओ इसका आगे चले? आप आगे चलते जाओ, जो लगेगा देख लेंगे। यहाँ तक हो चुका है, सब अपना अपना कर रहे हैं कोई। ये आ गया क्लोजिंग स्टॉक। अब हमको क्या दो रेशो दिया, करंट रेशो दिया है क्या? यस, करंट रेशो के अलावा करंट एसेट में से क्या माइनस कर दोगे? स्टॉक डिवाइडेड बाय तीन लाख कर देंगे तो लिक्विड रेशियो निकल जाएगा पहला, सात लाख पचास हजार माइनस चार लाख बीस हजार डिवाइडेड बाय तीन लाख। तो आंसर कितना आ गया? वन पॉइंट वन। सही है, पहला आंसर बिल्कुल सही निकाला है, one point one zero. Fix asset turnover का फॉर्मूला सीओजीएस। आप सीओजीएस से भी कर सकते हो, सेल्स से भी कर सकते हो। जनरली हम किससे करेंगे? सेल्स से, सेल्स से, सिर्फ स्टॉक सीओजीएस से। लेकिन अगर fix asset, asset turnover ratio bracket में लिख दिया on the basis of COGS, तो फिर सीओजीएस से ही करना है। सर आईसीएआई ने क्या किया है, उसने सीओजीएस बेसिस पे किया, हमें फर्क नहीं पड़ता। लेकिन यही क्वेश्चन एग्जाम में आया है, उन्होंने लिख दिया ब्रैकेट में ऑन द बेसिस ऑफ, तो हम हमेशा सेल्स से ही करते हैं। तो sales divided by fix assets, तो सेल्स कितना है? Thirty five lakh divided by दस लाख, आंसर कितना है? थ्री पॉइंट फाइव। नहीं ये सही है। प्रोप्राइटरी रेशो निकालो जल्दी से, zero point four five seven. Proprietary ratio का फॉर्मूला होता है proprietary fund divided by total asset. आधा आधा काम करते, टोटल एसेट मैं बताऊं, चलो टोटल एसेट मैं बता देता हूँ कितना, सत्रह लाख पचास हजार। अब मुझे चाहिए प्रोप्राइटरी फंड, आठ लाख किधर से निकाल लिया, मतलब आपका कहना रिजर्व नहीं है। देखो भाई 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 भाई, क्या आपको, अ, फिक्स एसेट और करंट एसेट मालूम है? हाँ। जब आपको टोटल एसेट मालूम है, बोलो हाँ, तो करंट लायबिलिटी भी मालूम है, बोलो हाँ, और इक्विटी शेयर भी मालूम है सर, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी मालूम है, बोलो डेट भी मालूम है, तो भी अगर आपका टोटल नहीं आ रहा तो रिजर्व होगा?
हाँ।
आप कैसे कोर्स कर सकते? ये दिया है डेट इक्विटी। देखो टोटल एसेट मालूम है ना आपको कितना है, सत्रह लाख पचास हजार, उसमें इक्विटी कितने का है? छह लाख, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है दो लाख का, करंट लायबिलिटी कितना है? तीन लाख। और टोटल सत्रह पचास में से, और डेट भी है क्या? यस, कितना डेट? One is to one point five. हाँ, चार लाख आ रहा है। तो बोलो कितना बचा? दो पचास क्या हो गया मेरा? दो पचास रिजर्व एंड सरप्लस, तो दोनों प्रोप्राइटरी फंड कितना आ जाएगा? छः दो आठ और दो दस लाख पचास हजार। दस लाख पचास हजार डिवाइडेड बाय सत्रह लाख पचास हजार। हाँ सही तो है, point six is to one. पहले से बताना था यार, पॉइंट सिक्स इज टू वन मतलब सर अल्टीमेटली बैलेंस शीट बनवा लिया है ना। तो हम लोगों से क्या हो सकता था इस क्वेश्चन? एक ही कि रिजर्व हम उड़ा देते, दिया नहीं है तो लिए क्यों, ले क्यों? पॉइंट सिक्स, पॉइंट सिक्स कैसे आया पता है ना यार, दस पचास डिवाइडेड बाय सत्रह लाख पचास। चलो ये प्रूफ अर्निंग पर शेयर ईपीएस निकालना है, आप ईपीएस निकालो, प्राइस अर्निंग रेशो मैं बता दूंगा। <laughs> पहले बताओ किसका यूज करो, return on total asset after tax, मतलब सीधी बात है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, उसमें से प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस करना पड़ेगा। सबसे पहले ये बताओ टोटल एसेट कितना, सत्रह पचास का पंद्रह परसेंट करो तो वो जो आएगा ना वो आएगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। सत्रह लाख पचास हजार का कितना परसेंट, पंद्रह percent, two six two five minus क्या करोगे, preference dividend, preference share capital कितने का भाई, दो लाख का नौ परसेंट मतलब अठारह हज़ार रुपये। तो अर्निंग्स आ गया two double four, number of shares साठ हज़ार, बोलो ईपीएस कितना आ गया? तो सेवन फाइव। ठीक है, प्राइस अर्निंग रेशियो बोलो जल्दी से, थ्री पॉइंट नाइन। ईपीएस आ गया four point zero seven five और सोलह है एमपीएस, तो divided by four point zero seven five, तो क्या आ जाएगा हमारा price earning ratio. Price earning ratio का फॉर्मूला होता है एमपीएस डिवाइडेड बाय ई। ये हो गया। तो बहुत अच्छी अच्छी चीज़ थी क्वेश्चन में, स्टॉक था, स्टॉक था वहाँ गड़बड़ हुआ, रिजर्व मतलब गड़बड़ तो हुआ ही यार, एक स्टॉक में हुआ है, एक रिजर्व एंड सरप्लस में हुआ है, मतलब सर कितना कट सकता था हमारा नंबर, एक बार बताओ ना प्लीज। दो दो नंबर का एक मान लो ना यार, मान लो कि यार दस नंबर का क्वेश्चन है और ये चार नंबर का है। <laughs> ठीक है, तो दो चीज़ इंपॉर्टेंट है याद रखना कि स्टॉक जब भी ऐसा ओपनिंग ओपनिंग दिया रहेगा ना तो ध्यान से काम करना। क्या ये क्वेश्चन हो गया था हमारा? थर्टीन हो चुका था, फोर्टीन भी हो गया था, फिफ्टीन आओ करिए। मैं तो होमवर्क देता हूँ ना यार, तो करवाता नहीं, पर क्या आप लोग हो इसलिए करवा रहा हूँ मेरे।
चलो दिखाते हैं हिम्मत। स्टॉक टर्नओवर रेशियो फॉर्मूला बोलो। हाँ तो इससे हमारा कुछ ना कुछ तो निकल जाएगा। क्रेडिट टर्नओवर रेशियो से क्रेडिटर्स निकल जाएगा, डेटर टर्नओवर रेशियो से डेटर्स निकल जाएगा। करंट रेशियो दे रखा तो करंट रेशियो को अच्छे से लिखते हैं two point four is to one. Working capital बोलो वन पॉइंट फोर दिखना चाहिए आपको, है ना। जीपी दे रखा है ट्वेंटी परसेंट। खास बात है सेल्स दिया है, जैसे ये चीज़ें मिलती है ना लिखना स्टार्ट करो, थोड़ा थोड़ा लिखते हैं। तो पहले क्या लिखेंगे, पहले सेल्स लिख देता हूँ, हाँ अच्छा लगे तो, क्योंकि ये देखकर ही लिखना होता है। तीस लाख ये हम पढ़ते पढ़ते काम करते। अब यार सेल्स मालूम है और जीपी रेशियो मालूम है, सीओजीएस निकल सकता है। चलो तो सीओजीएस भी लिख, तो तीस लाख माइनस कितना परसेंट, इंटू सेवेंटी फाइव परसेंट लिख देना, बाईस लाख दस हजार। Cash sales twenty five percent of credit sales, cash sales five sales, मतलब ये जो सेल्स है इसमें कैश और क्रेडिट दोनों है। अब ये क्या बोल रहा है ये समझना पड़ेगा। वो पच्चीस परसेंट है किसका, इसका नहीं, क्रेडिट सेल्स। तो बताओ क्रेडिट सेल्स कितना, चौबीस लाख। कैसे निकाला, कैसे एक्स, अच्छा इन्होंने ऐसे किया सर, एक्स का मतलब है क्रेडिट सेल्स और ये है टू पॉइंट फाइव एक्स, ये हो गया कैश सेल्स, और दोनों मिलाकर कितना हो गया तीस लाख। तो सर तीस lakh divided by one point two five हो जाएगा, वो भी लिख ही लेते, लाख divided by one point two five कितना गए, वर्किंग कैपिटल दिया है, बहुत कुछ आ जाएगा। और बहुत कुछ अभी निकालेगी बाद में, थोड़ा सा अभी निकाल लेते, सब भूल जाएंगे ना, आपके रहते रहते निकाल ले जाता, ये बोला जाता। तो, अ, क्या निकाले, करंट एसेट, हाँ नहीं दो अस्सी ना यार, दो अस्सी divided by one point four into two point four, चार लाख। और करंट लायबिलिटी कितना हो गया, दो अस्सी divided by one four into one, रेशो दिया होगा तो स्टॉक भी निकाल सकते हैं, पर स्टॉक निकालने के और भी तरीके। हाँ एवरेज तो निकाल ही सकते हैं हम लोग, पर अभी जब रिक्वायरमेंट है ये वर्किंग चल रही तो रिक्वायरमेंट हम अलग से करेंगे अच्छे से, और कुछ चीज़ों की हमको ज़रूरत नहीं। अब हम काम स्टार्ट कर रहे हैं और सबसे पहले क्या निकाल रहा है, एवरेज स्टॉक। और क्या स्टॉक टर्नओवर रेशो दिया है सिक्स, और सीओजीएस मालूम है हमको, तो चलो पहले निकालने जा रहे हैं हम लोग एवरेज स्टॉक। और उसका फॉर्मूला क्या था यार, COGS average S T R, average stock का घुमा दिया बस। बताओ सीओजीएस कितना था, बाईस लाख पचास डिवाइडेड बाय सिक्स, तो ये आ गया तीन लाख पचास। एवरेज स्टॉक तो आ गया। दूसरे नंबर पे क्या बोला है, परचेस। सुनो सुनो, ट्रेडिंग अकाउंट याद है किसी को? ओपनिंग स्टॉक लिखते थे, परचेस लिखते थे, सीओजीएस जीपी नहीं हट, जीपी नहीं लिख रहा है, तो यहाँ सीओजीएस लिखेंगे और यहाँ क्लोजिंग स्टॉक। तो अगर मुझको एवरेज दिया है, क्लोजिंग लिखेंगे, काम हो सकता है ना आपका। तो मैं क्या निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, परचेस। परचेस। अब जैसे भी आप फॉर्मूले से कर लो, मैं एक समझाने के लिए ऐसे लिख देता हूँ, समझाने के। ओपनिंग स्टॉक कितना, सीओजीएस कितना बताओगे? जी बाईस लाख पचास हजार। स्टॉक कितना है क्लोजिंग? अच्छा तो फिर तो कोई ठीक है नहीं, अस्सी हज़ार आ गया। तो यहाँ क्या निकल जाएगा, परचेस। आ रहा परचेस बताना, बाईस पचास प्लस अस्सी हज़ार। हाँ फिर वो कैश परचेस हम अलग से कर लेंगे। ये आ गया तेईस लाख। मतलब कुछ भी नहीं करना है, सीओजीएस में जोड़ देना, जो डिफरेंस इन स्टॉक है वो। कहने का दिल कर रहा है आपका तो बोल सकते हैं। ये जीरो, ओपनिंग जीरो है, क्लोजिंग अस्सी। आपका दिल दिल कुछ और बोल रहा है सर नहीं ओपनिंग पाँच हज़ार लिखो ना मजा आएगा, तो ये पचासी, क्या फर्क पड़ा, आंसर उतना ही आने वाला है। पर फिर भी सर हमको मजा तो तब आएगा जब एवरेज लेंगे, एवरेज से ओपनिंग निकालेंगे, क्लोजिंग निकालेंगे और फिर लिखेंगे तो भी आंसर यही आएगा। ठीक, ये प्रॉब्लम क्या है कि ये जीरो कहाँ से आया ऐसा भी पूछ लोगे, बाद में खुद से ही पूछोगे तो पता नहीं लगेगा। <laughs> भाई मुझे बताओ एवरेज मालूम है क्या? हाँ, ओपनिंग पता है क्या? निकल सकता है ना, वो निकालने में विश्वास रखते हो आप लोग? और अगर, अगर मैं आपसे बोलूं ओपनिंग क्लोजिंग कितना, तो सुनो कैसे निकालना, सुनो सुनो भाई उतना टाइम नहीं है। डिफरेंस कितना है? अस्सी डिवाइडेड बाय टू करो चालीस, और एवरेज कितना आया था? Three seven five triple zero plus चालीस करोगे तो क्लोजिंग आएगा। एक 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 भाई मैं क्या कर रहा हूँ, प्लीज इसको सीखना जरूरी है। अस्सी हजार है एवरेज, मतलब डिफरेंस डिवाइडेड बाय मैंने टू किया तो कितना आ गया? चालीस। और एवरेज हमारा निकला है, कितना निकला था? अगर अब कोई मुझसे बोले कि क्लोजिंग कितना, क्लोजिंग ज्यादा है तो उसमें थ्री सेवेंटी फाइव में चालीस जोड़ूँगा तो कितना जाएगा? चार लाख पंद्रह हजार। और कोई बोलेगी कि ओपनिंग कितना है तो थ्री सेवेंटी फाइव में से फोर्टी थाउजेंड माइनस कर दूँगा। पर अगर आपका विश्वास एक्स में है तो चलो वैसे कर ले, यही आएगा ना भाई। मैं तो ट्रिक बता रहा हूँ आपको, ये मैं फाउंडेशन में पढ़ाया करता था किसी जमाने में, सुन लो ये ट्रिक। जब आपका सी ए सी पी टी हुआ करता में ऐसे आते थे ट्रेडिंग अकाउंट में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। तो सुनो फिर से बोल रहा हूँ, फिर से भगवान ना करे ओपनिंग क्लोजिंग पूछे, जब भी ऐसा दिया रहेगा ना तो कुछ नहीं करना, इसको डिवाइडेड बाय टू कर देना। अब बोलो क्या ज़्यादा है क्लोजिंग, तो एवरेज में ये जोड़ देना डिफरेंस, और क्या बोलेगा ओपनिंग, तो इसमें से माइनस कर देना। चलिए ये ट्रिक है। दूसरा ट्रिक मैंने आपको क्या सिखाया, अ, सीधा डिफरेंस ही ले लो, हम क्यों टाइम पास करें, क्योंकि डिफरेंस तो अस्सी है, सीधा अस्सी प्लस कर देते हैं, ठीक है। तो भाई मैं क्या निकालने वाला था, परचेस। परचेस मांग रहा है कि क्रेडिट परचेस? परचेस, परचेस मैं सीधा निकाल रहा हूँ। सीओजीएस हमारा निकला हुआ है बाईस लाख पचास हजार, और डिफरेंस इन स्टॉक कितना, अस्सी हजार। पर सुनो बिल्कुल तो रट्टा नहीं मार रहे हो ना, इतने तो समझदार हो। वो बोल दिया कि क्लोजिंग स्टॉक अस्सी हजार कम है ओपनिंग से, नहीं ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन।
नहीं तो अल्टीमेटली क्या जो पेपर चेक कर रहा है वो एक्स पर ध्यान देता होगा, वो देखता आंसर चालीस है कि नहीं, मतलब वो देखता कि यार ओपनिंग इतना है कि नहीं, ठीक, सीधा फिगर देखता है। बोलो परचेज कितना आया? बीस लाख, तेईस लाख। तो हमारा दूसरा भी काम हो गया, इस पे हमने बहुत ज़्यादा समय खराब कर दिया। एवरेज डेटर्स नहीं, ये इसी में कैश भी है, इसी में क्रेडिट भी है, उसने इसे परचेस बोला। जो हमारा ट्रेडिंग अकाउंट में जो परचेस आता है ना, वो टोटल परचेस होता है। अब कहोगे कि सर इस कैश परचेस का कहाँ यूज होगा? आगे होगा, क्रेडिटर्स में ही होगा। डेटर्स, डेटर्स के लिए कौन सा सेल्स चाहिए? क्रेडिट सेल्स। क्रेडिट सेल्स दिया है क्या? चौबीस लाख। और एटीआर दिया है क्या? आठ। तो हो गया ये तो दो चौबीस लाख डिवाइडेड बाय आठ, तीन लाख, तीन लाख। क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स के लिए कौन सा परचेस चाहिए? Credit purchase. अभी हमारा जो परचेस निकला था तेईस लाख तीस हजार, ये तो टोटल परचेस था, ऐसे कैश वाला माइनस कर दीजिए, आया इक्कीस लाख। और क्रेडिटर टर्नओवर रेशो दिया है क्या? दस, दो लाख दस। एवरेज पेमेंट पीरियड, इसका तो एक शॉर्टकट बताया था मैंने, three sixty divided by D T R. Payment, payment मतलब क्रेडिटर, क्रेडिटर टर्नओवर रेशो, इस ये याद है ना मैंने करवाया था आपको। तीन सौ साठ divided by ten, thirty six days. Average collection period तीन सौ साठ डिवाइडेड बाय डी टी आर, तीन सौ साठ डिवाइडेड बाय आठ, forty five days. Current asset और करंट लायबिलिटी तो निकाल ही लिया था। करंट एसेट कितना आया था? चार लाख अस्सी हजार, वो पिछला क्वेश्चन था, चार लाख अस्सी हजार और दो लाख ये तो ऑलरेडी निकाल चुके हैं हम लोग। खत्म क्वेश्चन। कहाँ ज़्यादा मुश्किल है यार।
चले। बस पढ़ते जाओ। हो गया। तो सर ये क्या क्वेश्चन हो गया फिफ्टीन। ये तो ऑलरेडी हो चुका है। सॉरी एटीन कटवाया था मैंने, नाइनटीन भी कटवाया था, कटवाया वन भी कटवाऊँगा शायद, ट्वेंटी वन तो ट्वेंटी टू तो हो गया था हमारा। कुछ अच्छा क्वेश्चन में और क्या ये अच्छा क्वेश्चन, और इसमें सिर्फ बैलेंस शीट बनाना है और सीरियसली कोई कुछ बोलेगा नहीं, बैलेंस शीट का फॉर्मेट दिया नहीं था क्वेश्चन के साथ में, ठीक है। तो यहाँ अब बैलेंस शीट में मुझे बताओ क्या क्या आ सकता है, जुगाड़ लगा के इसको देखकर बता दो। नहीं नहीं, यहाँ से फिक्स एसेट तो आएगा, फिक्स एसेट तो आएगा। कैसे पता लग रहा है रिजर्व से? अच्छा, शेयर कैपिटल भी आएगा और रिजर्व एंड सरप्लस और लॉन्ग टर्म डेट भी आएगा, तो फिर करंट लायबिलिटी भी। स्टॉक आएगा क्या? लिक्विडिटी रेशियो दिया है तो नो डाउट स्टॉक भी आएगा, और डेटर्स आएगा, एवरेज कलेक्शन पीरियड दिया है तो डेटर्स भी आएगा, तो फिर बचा क्या? कैश भी आएगा बस। कोई एक चीज़ दिया है क्या? मैं क्या कह रहा हूँ, लगता है टाइम लगाओ ना यार, क्यों टेंशन है, आराम से बनाओ, रिलैक्स हो। ये वाला जो है ना इसको काट देना, नेटवर्थ तो फिक्स है, इस मैटर पे मैं बात करूँ, फिक्स एसेट कट कर।
हे भगवान, करंट लायबिलिटी कितना? आठ लाख। चलो ये तो सही निकाला। स्टॉक कितना निकाला? छह लाख। करंट एसेट हमको मालूम तो है, पर डेटर्स कैश का जुगाड़ करना पड़ेगा अपन लोगों को। अच्छा करंट एसेट कितना निकाला था भाई? इधर साइड में लिख देता हूँ, थोड़ा अच्छा लगेगा। अब बाकी देख लेंगे क्या करना। अब और सोचो, इस क्वेश्चन में कहाँ कहाँ गलतियाँ हो सकती थी। वो आश्चर्य की बात अभी नहीं बता रहा हूँ, थोड़ी देर बाद बताऊँ। आश्चर्य की बात, ये लाइन कटी नहीं, आईसीएआई ये लाइन, ये एग्जाम का क्वेश्चन है नवंबर 2014 का, और ये लाइन थी, पर इस लाइन की वजह से बैंड बच जाएगी। फिक्स एसेट मालूम है, बताओ नेटवर्थ कितना है? तो इधर तो खेल ही खत्म हो गया। अब लॉन्ग टर्म डेट लिख नहीं सकते, जीरो है, तो आंसर ही मैच नहीं हो। वो बच्चों का प्रॉब्लम है, मैंने तो काट दिया भाई, कट, जरूरत ही नहीं है ना, तो आईसीएआई ने यूज किया इसका। वो गलती से, वो ऐसा है कि फ्रेमिंग ठीक से नहीं हो पाई। इन दोनों को देखो, ये रेशियो दिया है, पॉइंट टू फाइव के आगे वन होता है, तो जैसे पार्टनरशिप में बांटते ना यार, टोटल मिलाकर कितना है दोनों मिलाकर छत्तीस लाख, और ये मतलब फिर मैंने कैसे बांटा होगा पॉइंट टू फाइव, इन दोनों को मिलाकर कितना होता है वन पॉइंट टू फाइव, तो छत्तीस lakh into point two five divided by one point two five, और फिर छत्तीस lakh into one divided by one point two, ठीक। क्या क्या कैसे कैसे निकाला था। आपके बुक का क्वेश्चन है टी वाई के नाइन, और जहाँ टी वाई के आता है एक क्वेश्चन कटता है तो फिफ्टी वन कट जाएगा, क्योंकि दोनों क्वेश्चन एक जैसे, fifty one twenty four fifty one.
<laughs>
सर वही।
नहीं फिफ्टी नहीं कटेगा ना यार, क्योंकि वो आईसीआई का क्वेश्चन वो कवर नहीं होगा ना इधर। नहीं फिफ्टी नहीं कटेगा। अब इधर से सब काटना स्टार्ट कर दिया क्या? अभी रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, धीरे धीरे बताते जाता हूँ। सबसे पहले इसको करेंगे, आ, क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है तो बिल्कुल ध्यान से काम करना पड़ेगा, ठीक है। डेटर्स वेलोसिटी का मतलब होता है पीरियड्स, एवरेज कलेक्शन पीरियड, और क्रेडिटर का पीरियड है two month. Stock turnover ratio दिया हुआ है, जीपी रेशियो दिया है, तो कहीं ना कहीं हमारा काम हो जाएगा। बिल्स एक नहीं, बिल्स रिसीवेबल और बिल्स पेएबल। जब आप सुन लो सुन लो, जब आप टीआर को यूज करके, या फिर मैं ऐसे बोलूं credit sales divided by DTR use करते हो डीटीआर, तो कुछ निकलता है। Credit sales divided by DTR, तो यहाँ जो निकलता है वो क्या निकलता है, एवरेज डेटर्स। इसमें हमेशा बिल्स रिसीवेबल जुड़ा रहता है। ये फॉर्मूला एक्चुअली होता है कि average debtors plus bills receivable. तो फिर अगर बोल रहा है सन्ड्री डेटर्स निकालो, तो इसमें से एवरेज डेटर्स जो निकलेगा उसमें से क्या माइनस करना पड़ेगा, बिल्स रिसीवेबल। ऐसी एवरेज क्रेडिटर्स में से क्या माइनस करना पड़ेगा, बिल्स पेएबल। ये मैं लिखवा दूंगा, करवा दूंगा। आगे चलते हैं। जीपी दिया है चार लाख, ओहो तो काम हो गया, चार लाख दिया है और पच्चीस परसेंट तो सेल्स आ जाएगा। क्वेश्चन में धीरे करवाऊंगा, बाकी सारी चीज। चलो स्टार्ट कर रहे हैं। तो पहले नंबर पर मैं निकाल रहा हूँ सेल्स, जीपी डिवाइड, फॉर्मूला नहीं लिख रहा हूँ यार, फॉर्मूला कितना याद रख पाओगे ना, ये रहा सीधा चार लाख डिवाइड बाय पच्चीस, चलो कितना आ गया, एक काम तो हो गया। अब सोलह लाख है सेल्स, तो मालूम है चार लाख, तो क्या सीओजीएस निकल गया?
बारह लाख। तो जी एस मालूम है, ये दो सेल्स और सी ओ जी एस पता है। अब क्या क्या निकल सकता है? सेल्स पहले नंबर पे सेल्स और सी ओ जी एस मांगा था, तो क्या हमारा पॉइंट नंबर वन खत्म हो गया? आ गया इसमें। अब हमको क्या निकालना है? डेटर्स। डेटर्स के लिए डेटर्स वेलोसिटी दिया है थ्री मंथ, तो एवरेज डेटर्स निकाल लेते हैं सबसे। दूसरे नंबर पे निकाल रहे हैं हम सन्ड्री डेटर्स, और सन्ड्री डेटर्स से पहले निकालेंगे हम एवरेज डेटर्स। सेल्स को सारा क्रेडिट सेल्स ले रहे हैं हम, बारह lakh into three divided by twelve, चार लाख। तो सन्ड्री डेटर्स वो निकला average debtors minus bills receivable, चार लाख माइनस पच्चीस, ये आ गया फाइव। फिर क्या निकालना हमको? क्रेडिटर्स। क्रेडिटर्स कैसे निकलता है? परचेज पर। क्या सी ओ जी एस मालूम है? हाँ, तो याद करो सी ओ जी एस इधर लिखते हैं, और ओपनिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक, तो, तो डिफरेंस ऑफ स्टॉक दिया है दस हज़ार ज़्यादा, परचेस निकल जाएगा। हाँ, और एक बार परचेस निकला तो फिर क्रेडिटर्स निकलेंगे। लिखोगे पॉइंट नंबर थ्री सन्ड्री परचेस।
यूजीएस कितना था? दस, तेरह लाख आ गया। दस हज़ार। अब क्या निकाल रहे हैं? क्रेडिटर्स। पर ये कौन सा क्रेडिटर्स निकलेगा? एवरेज बारह lakh into two by twelve two zero one seven. ये sundry creditors two zero one six one minus bills payable nine one. तक हो गया। क्लोजिंग स्टॉक तो मैंने कहा क्या करना, दस हज़ार डिवाइडेड बाय टू कर देना तो कितना जाएगा, पाँच हज़ार प्लस एवरेज स्टॉक निकला है क्या, इधर से निकाल आठ लाख आ गया, आठ लाख पाँच हज़ार। एवरेज स्टॉक निकालना पड़ेगा, लेकिन ये निकलेगा एस टी आर से। यूजीएस बारह लाख और स्टॉक टर्नओवर रेशियो कितना, फाइव। फिक्स एसेट कितना आ रहा है, सिक्सटी फोर लाख। हाँ हाँ फिक्स तब टर्नओवर फोर है तो सोलह लाख डिवाइडेड बाई चार होगा क्या? टर्नओवर वन फिक्स एसेट ना, टर्नओवर रेशियो में ऊपर टर्नओवर, आग बंद करो।
ऊपर टर्नओवर रेशो में हमेशा टर्नओवर ऊपर। अरे गलत है, वो लिख नहीं पाया ठीक से, उसने टू लगा दिया जोश में आके। हम लेकिन समझदार हैं, हमको टर्नओवर पता है। Turnover divided by fix asset है तो टर्नओवर हमको मालूम है, तो चार लाख। ठीक, ट्वेंटी फाइव बना लिया हम लोगों ने, बनाया कि नहीं बनाया? हाँ, दो क्वेश्चन एक जैसे थे ना यार। थर्टी टू और ट्वेंटी फाइव एक जैसा क्वेश्चन है। हाँ, ट्वेंटी फाइव का। अच्छा, और बुक में देखो ट्वेंटी सिक्स कट करोगे, ट्वेंटी सेवन थियरी है, कट कर दो उसको भी। ट्वेंटी एट तो कट नहीं करेंगे यार, हालाँकि आईसीएआई का क्वेश्चन नहीं है पर फिर भी कर लेंगे। ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सेवन तो कट कर ही दो, ट्वेंटी एट का डिसाइड करेंगे थोड़ी देर में। ट्वेंटी नाइन बना लिया है, ट्वेंटी नाइन बना लिया है क्या? थर्टी भी हो गया, दस ही तो क्वेश्चन बचे इसके बाद। थर्टी वन तो बना लिया हम लोगों ने, क्या बनाया है? बनाया लिया है, हंड्रेड परसेंट बनाया है। याद करो, ये देखो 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 मेरी बात समझो, ये इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर दिया है और फिर एक बैलेंस शीट दिया था, मैंने बनाया था और मैं ये रेट भूल गया था, वैसे ही क्वेश्चन। अच्छा, थर्टी टू बना लिया है क्या? थर्टी थ्री भी बना लिया है, बना। अच्छा थर्टी नाइन है क्या? थर्टी नाइन पे सीधा पहुँच गए क्या? चलो तो थर्टी थ्री तो अभी मेरे पास है। अभी एक बार देख लेते जो बोर्ड में बनाएँगे ना भाई, बनाएँगे। अभी ब्रेक होगा, ब्रेक के बाद फिर मैं और सामने वाले से क्वेश्चन। थर्टी नाइन पहले आ जाओ थर्टी नाइन पे। थर्टी नाइन क्या देखा देखा लग रहा है? क्वेश्चन नंबर नाइन चेक करो, क्वेश्चन नंबर नाइन।
अलग है। देखो यार इक्विटी ना यहाँ दिया है छह लाख इक्विटी यहाँ दिया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन में भी इक्विटी शेयर कैपिटल दिया था। Current debt to total debt दिया है क्या? Yes. Total debt to owners equity दिया है। सेम। हाँ, इन्होंने कहा यार आप पर, आप परेशान किए थे ना इस बैलेंस शीट में, उसने बना कर दे दिया कि चलो, और बैलेंस शीट का टोटल भी दे दिया उसने। होमवर्क लिख लेना कि कौन से क्वेश्चन जैसा है कि अगर ये नहीं बनेगा तो उस क्वेश्चन की हेल्प ले सकते। आगे मैं बताते जा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन बना लिया है, बस कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को वो वर्क कॉस्ट बोलता था, बस याद है। उसमें हमने पहले क्या निकाला था? ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। नहीं, इसने तो ये बनाकर दे दिया फॉर्मेट, याद करो ये बैलेंसिंग फिगर आया था। और मैंने कहा था रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड लेना, ओपनिंग और क्लोजिंग को हटा के रॉ मटेरियल कंज्यूम लेना। और यहाँ हमने इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस बैलेंसिंग फिगर ले लिया था। कौन सा क्वेश्चन था मुझे याद है, मुझे याद। वो था question number five, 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 question number five. तो ये भी होमवर्क है, एग्जाम में आया हुआ, प्लीज कर लेना। क्वेश्चन नंबर फाइव, फोर्टी सिक्स कट गए हैं, फोर्टी सिक्स काट दीजिए, फोर्टी सेवन काट दीजिए, फोर्टी एट, फोर्टी नाइन, मतलब एक ही जैसा क्वेश्चन था। फोर्टी नाइन कट हो गया है, फिफ्टी वन भी कट, हाँ फोर्टी सेवन भी कट हो गया। मैं बता रहा हूँ कौन कौन सा क्वेश्चन कहाँ से काटना, फोर्टी थ्री से काटना, forty three, forty four, forty five, forty six, forty seven, forty eight homework दे दिया था, फोर्टी नाइन, फिफ्टी भर रह जाएगा, फिफ्टी वन कट जाएगा इधर से तो एक, ठीक है। कौन सा क्वेश्चन?
नहीं फोर्टी टू नहीं किया है, फोर्टी जैसा क्वेश्चन है तो ये मैं अभी करवाऊँ, एक क्वेश्चन वैसा करवा दूँगा तो ये हो जाएगा, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ठीक है, अभी ब्रेक ले ले सर। आज क्या लगता है ख़त्म हो जाएगा? हो जाएगा ख़त्म, नहीं हुआ तो होमवर्क तो दे ही दूँगा, आज ख़त्म है। अच्छा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे आइए। अब आप यहाँ देख ही नहीं सकते क्वेश्चन, बुक खोलना पड़ेगा आपको। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री बनाया था क्या? नहीं बनाया ना। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पाँच नंबर का है, पर अच्छा क्वेश्चन। थर्टी थ्री में sales for the year all credit, ठीक है, सेल्स दिया हुआ है और जीपी रेशियो दिया है ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो सुनो ना, सबसे पहले एक काम करते हैं, सीओजीएस तो लिख ही लेते हैं। टोटल है तीस लाख का सेवेंटी फाइव परसेंट, क्या आ गया बात। Fix asset turnover ratio COGS पे के बेसिस पे अगर ऐसा बोला है तो सीओजीएस ही लेना पड़ेगा। तो इससे कुछ निकल सकता है कि फिक्स एसेट, ठीक है, जरूरत पड़ने पे निकालेंगे, अभी अलग आगे पूछा है उसने। तो स्टॉक टर्नओवर रेशियो दिया है तो उससे देखेंगे क्या निकलता है। लिक्विड रेशियो और करंट रेशियो दोनों दे रखा है। रिसीवेबल का पीरियड दे रखा है टू मंथ और reserve and surplus to share capital point six is to one, तो बांट लेंगे point six divided by one point six करके। कैपिटल गियरिंग रेशियो दिया हूँ, मतलब इस क्वेश्चन में डेट है और fix asset to net worth दे रखा है। अब देखते हैं जो भी जिसकी भी चीज जरूरत पड़ेगी। सबसे पहले क्या मांग रहा है, क्लोजिंग स्टॉक। एस टी आर का यूज करें क्या? स्टॉक टर्नओवर रेशियो दिया है सिक्स, सीओजीएस हमारा निकला है, तो पहले हम क्या निकाल, सबसे पहला काम हम कर रहे हैं, हम लोग निकाल क्लोजिंग स्टॉक। तो सबसे पहले क्या निकलेगा, एवरेज स्टॉक। कुछ ओपनिंग क्लोजिंग दिया है क्या? नहीं, तो जो एवरेज निकलेगा वही हमारा क्लोजिंग। तो सी ओ जी एस है बाईस लाख पचास हजार और स्टॉक टर्नओवर रेशियो कितना है, सिक्स, आंसर सेवन। दूसरा फिक्स एसेट मांग रहा है, फिक्स एसेट उसके लिए कुछ दिया है क्या? सीओजीएस आ जाएगा फिक्स एसेट्स, सीओजीएस है बाईस पचास डिवाइडेड बाय वन पॉइंट फाइव, पंद्रह लाख, करेक्ट आंसर। अब यार लिक्विड रेशो और करंट रेशो दो ऐसी चीज दिया है ब्रह्मास्त्र जिससे आप कुछ भी निकाल सकते, पर उसके लिए नेटवर्किंग कैपिटल चाहिए या स्टॉक चाहिए, कुछ ना कुछ तो चाहिए। स्टॉक दिया है, स्टॉक कितना है बोलोगे? दोनों पॉइंट फाइव, तो फिर तो बोलो क्या क्या नहीं निकाल सकते, बहुत कुछ नहीं। तो पहले नंबर पे क्या मांग रहा है? करंट एसेट निकाल ले। करंट एसेट स्टॉक कितना है? तीन लाख पचहत्तर हजार, जो कि किसके बराबर है? पॉइंट फाइव। हमें क्या निकालना है? करंट एसेट। करंट एसेट है one point five, eleven lakh twenty five thousand. देखा मेरा कैलकुलेटर, कैलकुलेटर ग्यारह लाख पच्चीस हजार। <laughs> अभी आ जाएगा डेटर्स। डेटर्स किस बेसिस पे निकाले? सेल्स, तो डेटर्स आ गया पाँच लाख। ठीक है, और उसके बाद क्या निकालना हमको? नेटवर्थ। तो नेटवर्थ देखोगे तो net worth fix asset to net worth ratio दिया, उसकी हेल्प से आ गया बारह लाख पचास हजार। फास्ट विद एक्सपीरियंस, मैं आंसर लिख के लाया ना, ऐसे छाप रहा हूँ। <laughs> निकाल लो, मुझे नहीं मालूम बारह पचास निकलेगा कि नहीं निकलेगा, बस निकल गया। पिछले बैच वाले में बच्चे तो यार ऐसा तारीफ करते हैं, सर करते कैसे हो इतने स्पीड से, उनको मालूम ही नहीं कि मैं दिख, दिख कर लिख रहा हूँ। ठीक, क्वेश्चन नंबर 34 कब आया था ये क्वेश्चन? मई 2022, अभी अभी का क्वेश्चन का आंसर मेरे पास है नहीं, स्कैनर भी खैर आप निकालो तो सही। मान लो यार एग्जाम में आंसर नहीं दिया हो फिर कैसे करो, वैसे वो मान के चलो। ठीक है, मैं पढ़ दूँ क्वेश्चन। शेयर कैपिटल दिया 10 लाख का, reserve and surplus to share, share holders fund दे रखा है 0.5, sales divided by share holders fund 1.5, current ratio दिया हुआ है, डेटर टर्नओवर रेशियो दिया है, स्टॉक वेलोसिटी दे रखा है, जीपी रेशियो दिया है और नेट वर्किंग कैपिटल रेशियो दे रखा है। नेट वर्किंग कैपिटल मतलब वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो दिया है। अब यार इक्विटी शेयर कैपिटल और रिजर्व एंड सरप्लस और रेशियो दे रखा है reserve and surplus to share holders fund. Share holder fund में इक्विटी और रिजर्व दोनों आता है। देखो reserve and surplus to share holder fund मतलब equity share capital plus reserve and surplus, agree. तो ये कितना है यार, रेशियो कितना दिया, 0.5। रिजर्व एंड सरप्लस क्या है, एक्स। इक्विटी शेयर कैपिटल तो मालूम है 10 लाख प्लस एक्स। समझ में आ रही है ना मैंने क्या लिखा? 10 लाख आया क्या? तो 10 और 10 20 हो जाएगा क्या? देखो इक्विटी शेयर कैपिटल भी 10 लाख आया, वो तो 0.5 है ना यार, तो दस, 10 लाख और 10 लाख कितना हो जाएगा, 20। यार नहीं नहीं टोटल मिलाकर 20 लाख आएगा ना। देखो ऐसे कर लो या कॉमन सेंस यूज करो, कॉमन सेंस तो दिख रहा है आपको भाई। 50% क्या है रिजर्व एंड सरप्लस, और 50% तो दिया है 10 लाख, तो वो 10 लाख और वो 10 लाख टोटल मिलाकर 20 लाख। पर वो कॉमन सेंस यूज कहाँ होता है हमारा? वाह।
अभी एक अगले पॉइंट में मैं बात करता हूँ आपसे। अब ये आ गया ना, अब जो ये समझ में आ गया ना पॉइंट। अभी जो स्टॉक है ना वो प्रेजेंटेशन छोड़ दो, बाद में कर लेना, कॉमन सेंस यूज करके बताओ क्या है स्टॉक। पर उसके लिए सेल्स चाहिए ना यार। अच्छा शेयर होल्डर फंड्स दिया हुआ है, सेल्स तो निकालो निकालो, कैसे करोगे मैं नहीं जानता। नहीं मेरे पास आंसर नहीं है ना यार, मैं वही तो बोल रहा हूँ, जो मेजोरिटी का आंसर आएगा वो। शेयर होल्डर फंड को ले लेते हैं वन, तो सेल्स हो गया वन पॉइंट फाइव, मतलब बीस इंटू वन पॉइंट फाइव तीस, तीस लाख आ गया सेल्स। अच्छा C O G S basis minus twenty percent, चौबीस लाख हो गए। स्टॉक की बात कर रहे हो ना, टू टू डिवाइडेड, ठीक है चार लाख। आप, मैं टाइम दे रहा हूँ, करो आराम से। हाँ और उसमें से ना यार ट्वेंटी परसेंट हमको जीपी माइनस करना पड़ेगा, तो सी ओ जी एस आ जाएगा। हाँ, कैसे निकल रहा है? सेल्स दिया है, हाँ, और ये मान के चल रहा है कि जो भी सेल्स है वो क्रेडिट सेल्स है, बिल्कुल सही। करंट लायबिलिटी कितना? आठ लाख, और कैश कितना बताया? हाँ जी।
क्या चीज?